Good morning to all of you in today's lecture of chiller refrigerant solution in chemical plants. आज के इस लेक्चर में बेसिकली हम ये समझेंगे कि जो रेफ्रिजरेंट के सॉल्यूशंस बनाए जाते हैं चिलर के लिए, उसमें कौन-कौन से मटेरियल यूज़ किए जाते हैं, वही मटेरियल्स क्यों यूज़ किए जाते हैं एंड वेरियस अदर थिंग्स। मेरा ये जो लेक्चर है उसके PDF का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जिसको भी ये डाउनलोड करना है वहाँ पे जाके इजीली डाउनलोड कर सकता है। अगर हम बात करते हैं अलग-अलग तरीके की यूटिलिटीज़ की जिनका केमिकल प्लांट में यूज़ किया जाता है, तो उसका मेन रीज़न जितने भी लोग केमिकल इंडस्ट्रीज़ में काम करते हैं उनको आइडिया होगा कि केमिकल रिएक्शंस कराने के लिए हमको अलग-अलग तरीके की कंडीशंस, टेम्परेचर और प्रेशर की अलग-अलग तरीके की कंडीशंस जो है वो बेसिकली मेंटेन करना पड़ता है। इन कंडीशंस को अचीव करने के लिए हमको अलग-अलग तरीके की यूटिलिटीज़ का यूज़ करना पड़ता है। यहाँ पे कुछ यूटिलिटीज़ हैं जो मैं नीचे आपको बता रहा हूँ। इनमें कॉमन यूटिलिटीज़ होती हैं आपकी स्टीम हो गई, पावर हो गया, कूलिंग वाटर हो गया, चिल्ड वाटर हो गया, Brine हो गया, हॉट वाटर हो गया, हॉट ऑयल हो गया, एक्सेट्रा। आज के इस लेक्चर में बेसिकली हम जो मेन फोकस करेंगे वो करेंगे चिल्ड Brine पे। चिल्ड Brine का बेसिकली यूज वहां पे किया जाता है जहां पे टेम्परेचर्स मेरे को निगेटिव साइड में चाहिए, मींस बिलो 0 डिग्री सेंटीग्रेड। अब होता क्या है कि पानी की हेल्प से आप ये अचीव नहीं कर सकते because water का जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वो आपका 0 डिग्री होता है। मीन 0 डिग्री पे आपका जो वाटर है वो आइस में कन्वर्ट हो जाता है। मीन्स किसी भी तरीके से आप वाटर का यूज करके ये टेम्परेचर नहीं अचीव कर सकते हैं। इन that case आपके पास में एक ऑप्शन ये होता है कि आप इसमें कोई एक्स्ट्रा कंपोनेंट ऐड कीजिए जिसकी वजह से जो मिक्सचर फॉर्म हो वो मिक्सचर आपका निगेटिव टेम्परेचर पे भी फ्रीज ना हो। इसके लिए बेसिकली जो दो चीजें यूज की जाती हैं वो होता है आपका सॉल्ट्स या फिर ग्लाइकॉल सॉल्यूशंस। ये सॉल्ट या फिर Glycols को जब ऐड किया जाता है पानी के साथ में तो इसका जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो काफी ज्यादा निगेटिव में जाने के बाद भी ये सॉल्यूशन आपका फ्रीज नहीं होता है। इसमें जो सॉल्ट्स यूज किए जाते हैं वो बेसिकली NaCl, CaCl2 और KCl के सॉल्ट्स होते हैं, और जो Glycols यूज किए जाते हैं वो आपका मिथाइलिन ग्लाइकॉल या फिर इथाइलिन ग्लाइकॉल होता है। अब बात करते हैं हम कि Brine बेसिकली होता क्या है। तो Brine सॉल्यूशंस जैसा कि मैंने आपको पहले बताया NaCl, CaCl2 और KCl के सॉल्ट्स को एक प्रॉपर रेशियो में मिक्स किया जाता है, तभी आपका Brine का सॉल्यूशन बनता है। अभी इसके जो सॉल्यूशंस होते हैं ये कॉन्सेंट्रेशंस आपका वेरी करता है वन इज टू टेन के रेशियो से लेके twenty three is to seventy seven. Means आपका वन पार्ट सॉल्ट हो गया, बाकी का रेस्ट आपका हो गया पानी, और फिर 23 पार्ट सॉल्ट, रेस्ट आपका पानी। इन प्रपोर्शंस को और भी ज़्यादा कम या ज़्यादा किया जा सकता है डिपेंडिंग अपॉन कि आपके टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट कितनी है।
अगर हम बात करते हैं कि तीन तरीके के सॉल्ट्स मेरे को दिए गए हैं, NaCl, KCl और CaCl2, इन दोनों में से कौन सा सॉल्ट मेरे को बेसिकली यूज करना है। तो याद रखिएगा कि अगर मैं बात करता हूँ 10% NaCl, KCl और CaCl2 के सॉल्यूशंस की, तो इसमें जो ये टेम्परेचर देंगे, 10% NaCl का जो सॉल्ट है वो माइनस सिक्सटीन पॉइंट फोर टेम्परेचर देगा, 10% KCl का जो सॉल्ट है वो minus thirty one point two temperature देगा और 10% CaCl2 का जो सॉल्ट है वो minus sixty six point four degree temperature देगा। मीन्स डिपेंड करता है कि मेरे को कितने लोअर साइड में टेम्परेचर लेके जाना है। जितना लोअर साइड में मेरे को टेम्परेचर लेके जाना है उतना ही मेरे को उस हिसाब से मेरे को सॉल्ट सेलेक्ट करना पड़ेगा। CaCl2 salt मेरे को ज़्यादा लोअर टेम्परेचर देगा with comparison to NaCl salt. अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो बेसिकली ये आती है कि जैसे जैसे हम सॉल्ट्स का कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज करते जाते हैं वैसे वैसे मेरा जो फ्रीजिंग पॉइंट है वो निगेटिव साइड में इंक्रीज होता चला जाता है। लेकिन अब इसके डिसएडवांटेज क्या हैं, फिर आप बोलेंगे कि किसी भी लेवल तक ये कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज कराते चले जाइए तो आपको और ज़्यादा निगेटिव टेम्परेचर्स मिलते चले जाएँगे, तो ऐसा नहीं होता है। इसके में होता क्या है कि जितना हायर कॉन्सेंट्रेशन आपका सॉल्ट का होता चला जाएगा उतना ही ज़्यादा आपका रेट ऑफ कोरोजन इंक्रीज करेगा आपके सिस्टम में। सेकेंड, आपका सिस्टम में जो कंटेमिनेशन मींस एल्गी ग्रोथ होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर जाते हैं। अगर आपके सिस्टम में गलती से भी अनडिजॉल्व सॉल्ट्स रह गए, मींस अगर सॉल्ट्स का कॉन्सेंट्रेशन आपने काफ़ी ज़्यादा कर दिया और वो डिजॉल्व हुआ ही नहीं, इन that case वो क्या करेगा, आपके सिस्टम में चोकिंग प्रोवाइड कर देगा, जिससे आपकी सिस्टम की जो एफिशिएंसी है उसमें आपका ड्रेस्टिक डिक्रीज आ जाएगा। अब अगर मैं बात करता हूं कि ब्राइन और ग्लाइकॉल ये दोनों मेरे को दिए जाते हैं तो मेरे को इसमें क्या यूज करना है, तो याद रखिएगा कि अगर फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन की बात करता हूं तो ये ग्लाइकॉल्स के केस में काफ़ी ज़्यादा होता है in comparison to NaCl brine solutions. Heat transfer का जो रेट होता है वो भी ग्लाइकॉल्स के केस में ज़्यादा रहता है with comparison to NaCl and brine solution. Viscosity ethylene glycol के केस में लोअर होती है with comparison to NaCl brine solutions. Flammability, अगर ग्लाइकॉल्स है तो ऑब्वियस है कि इसकी जो फ्लेमेबिलिटी है इसमें थोड़ा फ्लेमेबल नेचर होगा, लेकिन ब्राइन सॉल्यूशंस में बिल्कुल ना के बराबर होगा। जो सीओडी है वो इस सॉल्यूशंस की इथाइलिन ग्लाइकॉल की में काफ़ी लो होती है, लेकिन NaCl salt के सॉल्यूशंस में बिल्कुल होती ही नहीं है। अगर बायोडिग्रेडेबल नेचर की बात करते हैं तो इथाइलिन ग्लाइकॉल 10 से 30 दिन में बायोडिग्रेडेबल है, लेकिन NaCl brine solutions are non biodegradable. Toxic nature की बात करते हैं तो ethylene glycol is highly toxic, but brine solutions are not toxic one.
अगर मेरे को चूज करना है कि मेरे को ग्लाइकॉल वर्सेस ब्राइन, ये दोनों की दोनों चीज़ें मेरे को दी जाती हैं, तो मेरे को कब किस सॉल्यूशन को कहाँ पे यूज़ करना है, तो याद रखिएगा कि ब्राइन को हम बेसिकली तब प्रेफर करते हैं जब मेरे को लोअर टेम्परेचर एप्लीकेशंस चाहिए। मींस मेरे को टेम्परेचर लोअर साइड में जाना है, निगेटिव में जाना है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा निगेटिव नहीं जाना है। Means minus ten, minus twenty, minus fifteen, लेकिन minus forty five, minus fifty उस रेंज में नहीं जाना है। इन that case मैं आपका बेसिकली ब्राइन को प्रेफर करूंगा। अगर टॉक्सिसिटी की निगाह से देखते हैं तो brine solutions are not highly toxic, इसलिए इनको काफ़ी ज़्यादा इंडस्ट्रीज में प्रेफर किया जाता है। जो NaCl salt रहता है it is easily available in market and is very cheap, इसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव पाया जाता है, जिसकी वजह से आप इसके यूजेस देखेंगे तो मैक्सिमम होते हैं। अगर मैं बात करता हूँ स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी की, तो स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी जो होती है वो मेरी इसके केस में ब्राइन सॉल्यूशन के केस में काफ़ी ज़्यादा होती है। मीन्स अगर मैं सेम अमाउंट का ब्राइन का सॉल्यूशन यूज़ करता हूं तो इससे मेरे को जो रेट ऑफ हीट ट्रांसफ़र मिलेगा वो मेरे को कम सॉल्यूशन में ज़्यादा मिलेगा। अगर सेम वॉल्यूम मैं इसका लेता हूं ब्राइन का और ग्लाइकॉल सॉल्यूशन का, तो ब्राइन, ब्राइन का सेम वॉल्यूम का सॉल्यूशन मेरे को आपका ज़्यादा हीट ट्रांसफ़र देगा। अब बात ये आती है कि फिर ग्लाइकॉल का सॉल्यूशन कहाँ पे प्रेफर किया जाएगा, तो याद रखिएगा कि ग्लाइकॉल का सॉल्यूशन हम वहाँ पे प्रेफर करते हैं जहाँ पे मेरे को काफ़ी ज़्यादा निगेटिव साइड में टेम्परेचर्स चाहिए रहते हैं। हीट ट्रांसफर कोएफिशिएंट काफ़ी फास्ट होता है ग्लाइकॉल सॉल्यूशंस के केस में, मींस जहाँ पे मेरे को इमीडिएट हीट ट्रांसफर चाहिए अपने सिस्टम से, कि मेरे को जैसे ही मैंने सॉल्यूशन बनाया है इमीडिएटली हीट ट्रांसफर का रेट मेरा काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर जाए, वहाँ पे मैं इसको यूज़ करता हूँ। And corrosion resistance, glycol solution के केस में मेरे को कोरोजन से डैमेज होने के चांसेस बिल्कुल नेग्लिजिबल रहते हैं, इसीलिए मैं इसको जहाँ पे भी मेरे ऐसे सिस्टम्स हैं जहाँ पे कोरोजन होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, वहाँ पे मैं ग्लाइकॉल सॉल्यूशंस को काफ़ी ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। अब बात करते हैं कि मेजर डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं और कैसे इसे ओवरकम करना है। तो याद रखिएगा कि ये जो सॉल्ट्स होते हैं उसके केस में जो सॉल्ट बेस्ड सॉल्यूशंस होते हैं, लाइक ब्राइन का हो गया, इसके केस में होता क्या है कि जैसे जैसे आप कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज करते जाते हैं वैसे वैसे इसका जो कोरोसिव नेचर है मेटल के सरफेस पे वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होता चला जाता है, और जिसकी वजह से आपका जो सिस्टम है उसमें फ्रीक्वेंट डैमेजेस आने लगते हैं, उसकी एफिशिएंसी रिड्यूस हो जाती है। इवन इसमें कंटेमिनेंट्स लाइक आपका एल्गी ग्रोथ होने के भी चांसेस, बैक्टीरियल ग्रोथ होने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। इससे अब बचने के चांसेस की बात करते हैं तो पहली चीज़ की जो प्रॉपर एमओसी आपको सेलेक्ट करना है, मटेरियल ऑफ कंस्ट्रक्शन, मीन्स आपका जो सॉल्यूशन है वो ऐसा एमओसी आपको सेलेक्ट करना है कि जिसकी वजह से जिसमें कोरोजन होने का चांस बिल्कुल ही आपका नेग्लिजिबल हो, like S S three one six L.
सेकेंड वन कि आपको अपने सिस्टम में जो भी सॉल्यूशन घूम रहा है उसको प्रॉपर तरीके से एक पीरियोडिक पीरियड के बाद में उसको चेक करते रहना है कि कहीं पे कोई आपका एल्गे ग्रोथ इस तरीके का बैक्टीरियल ग्रोथ तो नहीं हो रहा है। एंड फ्रीक्वेंट आपको जो आपके ट्यूब्स होते हैं चिलर विलर के, आपको एक फ्रीक्वेंट टाइम पीरियड में उसकी क्लीनिंग का शेड्यूल भी प्लान करके रखना है ताकि आप बार बार उसको क्लीन करो और आपका सिस्टम आपका जो आपको परफॉर्मेंस चाहिए वो परफॉर्मेंस आपको बेसिकली मिलती रहे। सो होप आपको आज का मेरा लेक्चर अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट लेक्चर में I will be back with a new topic. Till then good bye, have a nice day.